हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज सावन का पहला सोमवार है, तो सबसे पहले आप सभी लोगों को सावन के पहले सोमवार की हार्दिक शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, आज हम जाएंगे मंदिर, भगवान भोलेनाथ के दर्शन करेंगे और आप सब लोगों को हम दर्शन कराएंगे। हमारा आज नहाना धोना सुबह सुबह ही हो गया था, घर के सारे काम हमने सुबह कर लिए थे। तो हस्बैंड के लिए हमें नाश्ता भी बनाना था, तो हमने वो भी बना लिया है, क्योंकि हमें आज मंदिर जाना है। तो मंदिर जाएंगे तो थोड़ा सा लेट भी हो जाएगा, तो इसलिए हमने नाश्ता पहले बना दिया है। उसके बाद में हम मंदिर जाएंगे। तो अब हम मंदिर जाएंगे, पूजा की तैयारी करेंगे, अपनी थाली सजाएंगे। तो आप सब लोग हमारे साथ बने रहिएगा, हमारी वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। हम आपको भगवान भोलेनाथ के दर्शन कराएंगे।
तो अब हम पूजा की थाली सजा रहे हैं, हम भोलेबाबा के मंदिर जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। तो ये देखिए हम गाय का दूध ले रहे हैं। तो ये हमारा गाय का दूध है, हमारे यहाँ गाय का दूध आता है, हम पड़ोस में ही दूध लेते हैं तो दो लीटर दूध आ जाता है हमारे यहाँ। तो हमने आज दूध पकाया नहीं है, कच्चा दूध हमने रख लिया है। और अब हम दूध में डालेंगे चावल। तो चावल को हम अच्छे से बीन लेंगे, हम टूटा चावल नहीं लेंगे। जो हमारा समूचा चावल होगा हम वही चावल दूध में डाल देंगे। और अब हम लेंगे बेलपत्री। तो ये बेलपत्री हमने मंगाई थी सुबह, हमारे यहीं पर पार्क है तो उसी में एक बहुत बड़ा सा पेड़ है बेलपत्री का, तो वहीं से हमने बेल की पत्ती मंगाई है। तो आप देख सकते हैं कि ये हमने अच्छी अच्छी पत्तियां छांट ली थी, तो अच्छी अच्छी पत्तियां ही हम रखेंगे, हम पांच पत्तियां रखेंगे और भोलेबाबा को अर्पित करेंगे। तो हम देखिए हमारे यहाँ समी का भी पौधा है, तो हमने समी का फूल ले लिया है, सब सॉरी समी की पत्ती हमने ली है, और गुड़हल, कनेर और चांदनी, जो भी फूल हमारे गार्डन में थे हमने सारे फूल ले लिए हैं। गुलाब भी ले लिया है हमने, दूरबा भी ले ली है। दूरबा हमें ज़्यादा नहीं मिली है तो हमने थोड़ी सी दूरबा भी रख ली है गणेश भगवान के लिए। और हमने जल ले लिया है, धूप बत्ती, माचिस, पूरी तैयारी करके अब हम जा रहे हैं मंदिर। तो ये हमारा ससुराल है, तो हम थोड़ा सा बाहर निकलते हैं तो पर्दे में रहते हैं। तो ये मंदिर हमारे घर के बगल में ही है। तो आप देख सकते हैं कि मंदिर के बाहर कितनी भीड़ लगी हुई है और सभी जेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं पूजा के लिए। तो सभी लोग पूजा कर रहे हैं। थोड़ा अभी भीड़ की वजह से एक एक लोग जब पूजा करके निकलेंगे। मंदिर हमारा बहुत बड़ा नहीं है, छोटा मंदिर है, लेकिन ये हमारा प्राचीन मंदिर है, पुराना मंदिर है। तो सब लोग यहीं पे ज़्यादातर भोलेबाबा की पूजा के लिए सब लोग यहीं आते हैं। तो हम भी भोलेबाबा की पूजा यहीं करने आते हैं। शिवरात्रि में भी हम पूजा यहीं पे करते हैं और सावन के महीने में भी हम यहीं पूजा करते हैं।
और हमने पहले आपको एक मंदिर दिखाया था, वो मंदिर भी हमारे घर के पास में ही है, वो बड़ा मंदिर है, वो माता जी का मंदिर है। तो हम लोग नवरात्रि में वहाँ पूजा करने जाते हैं। तो सावन महीने में हम यहाँ भोले बाबा की पूजा करते हैं। तो आप सब लोग भोले बाबा के दर्शन करिए। ये हमारा मंदिर जो है बहुत ही सच्चा मंदिर है, बहुत पुराना मंदिर है। तो आप देख सकते होंगे, मंदिर की हालत देखकर आपको पता चल रहा होगा कि ये मंदिर हमारा बहुत पुराना है। बीच बीच में मरम्मत कराई जाती है इसकी। तो अभी हम इसी मंदिर में आए हुए हैं और आप सब लोगों को भोले बाबा के दर्शन करवा रहे हैं। तो देखिए हमने सब कुछ भोले बाबा को चढ़ा दिया है, बेलपत्री भी चढ़ा दी है, हमने फूल भी चढ़ा दिए हैं, दूध जल हम सब कुछ भोले बाबा को अर्पित करेंगे, उनकी पूजा करेंगे, धूप बत्ती जलाएंगे, दीप जलाएंगे। तो आप सब लोग भोले बाबा से आशीर्वाद लीजिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखें फ्रेंड्स, क्या कि भोले बाबा आप सभी लोगों के कष्टों को दूर करें, आप लोगों को मनोवांछित फल दें। तो आज सावन का पहला सोमवार है, तो इसलिए आप लोग भोले बाबा के दर्शन कीजिए। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लग रही होगी। भोले बाबा के दर्शन करके आप लोग बहुत बहुत खुश हो रहे होंगे। तो देखिए हम आपको पूरी तरह से भोले बाबा दिखा रहे हैं, भोले बाबा की शिवलिंग आपको पूरी तरह से दिखाई दे रही है। तो आप सभी लोग इनका आशीर्वाद लीजिए। छोटा मंदिर है और अगर थोड़े से ही लोग हो जाते हैं तो मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ लगने लगती है। आप देख सकते हैं आठ दस लोगों की ही भीड़ है, बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मंदिर बहुत ज़्यादा लोगों से भरा हुआ है, मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ है, लेकिन ऐसा नहीं है, पाँच छः लोग ही हैं इसमें और ये बस देखने में लग रहा है कि भीड़ बहुत ज़्यादा है। तो आपको छोटे से नंदी महाराज भी दिखाई दे रहे होंगे। तो ये हमारा छोटा सा मंदिर है और इस मंदिर में सारे भगवान हैं, माता जी भी हैं, गणेश भगवान हैं, साईं बाबा हैं, हनुमान जी हैं, कृष्ण राधा भी हैं, गौरा माता हैं, सभी लोग हैं इस छोटे से मंदिर में। तो हम सबके दर्शन करेंगे, सबकी पूजा अराधना करेंगे। सावन का पहला दिन है तो हम सबको मनाएंगे। पहला सोमवार है तो जो भोले बाबा के अलावा और भी जो भगवान हैं, माता गौरा हैं, हम माता गौरा की भी पूजा करेंगे, उनको भी मनाएंगे। तो आज पहले सोमवार पे हम देखिए सबकी पूजा अराधना कर रहे हैं। आप सब लोग सावन के महीने में भोले बाबा की पूजा जरूर करिए, उनको प्रसन्न करिए और अपने जीवन को सुखी बनाइए। तो ये देखिए हम गणेश भगवान को दूर्वा चढ़ा रहे हैं, हमने दूर्वा चढ़ा दी है और अब हमारी पूजा पूरी हो चुकी है।
तो अभी हमने माता गौरा से आशीर्वाद नहीं लिया है, तो अब हम माता गौरा से भी आशीर्वाद लेंगे। तो ये हमारी माता जी थोड़ा पीछे हैं, तो हम इनका भी आशीर्वाद लेंगे, इनको सिंदूर चढ़ाएंगे और इनसे प्रार्थना भी करनी है हमें। तो हम देखिए किस विधान से पूजा कर रहे हैं। अभी हम माता जी को सिंदूर चढ़ाएंगे। अब हमारी माता जी के पास हम पहुंच गए हैं। तो ऊपर काली माता है, नीचे गौरा माता है। तो हम गौरा माता की पूजा कर रहे हैं, उनको सिंदूर चढ़ा रहे हैं। हमारी जो सुहागन बहनें हैं जो हमें देख रही हैं, तो उनसे हम छोटी सी बात करना चाहेंगे कि अगर आप भोले बाबा की पूजा कर रही हैं सावन के महीने में, तो गौरा माता की पूजा भी आप ज़रूर करें। हो सके तो उनको बिंदी सिंदूर अर्पित करें। तो अगर आप भोले बाबा के साथ साथ माता गौरा की पूजा अराधना करेंगी तो इससे भोले बाबा भी प्रसन्न होते हैं और गौरा माता भी प्रसन्न होती हैं। तो आप भोले बाबा के साथ साथ गौरा माता का भी ध्यान रखें, उनकी पूजा भी करें। तो ये हमारी पूजा पूरी हो चुकी है और आ गए हैं हमारे छोटे से नन्हे मुन्ने बाबू। ये हमारे देवर के बेटे हैं, तो ये आए हैं पूजा करने के लिए अपनी दादी माँ के साथ। ये हमारी बुआ सास हैं, तो ये दादी हैं इनकी, तो आई हैं पूजा कराने अपने पोते को। तो पोता इनका एक साल का हो गया है, तो आज ये अपने पोते से पूजा करवा रही हैं। सावन का पहला सोमवार है, तो ये अपने पोते से जल अर्पित करवा रही हैं। देखिए ये बाबू भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ा रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि इतना छोटा सा बच्चा, एक साल का बच्चा भगवान भोलेनाथ की पूजा अराधना में लगा है। तो दादी की इच्छा है कि हमारा पोता पूजा पाठ करे, जैसे दादी करती हैं वैसे पोता भी करे। तो अभी से अपने पोते को सिखा रही हैं पूजा पाठ करना कि पूजा कैसे होती है। तो देखिए एक साल का बच्चा पूजा करना सीख रहा है। तो ये देखिए बेलपत्री भी चढ़ा दी है। और बेलपत्री आप लोग जब भी चढ़ाएं भोले बाबा को तो उल्टी करके चढ़ाएं। देखिए बाबू ने चढ़ाया है, बुआ जी ने ध्यान नहीं दिया है, ये बेलपत्री सीधी उन्होंने चढ़ा दी है। तो ये बेलपत्री उल्टी चढ़नी चाहिए, तो आपको भी बेलपत्री उल्टी चढ़ानी है, इस बात का आप लोग ध्यान रखें। सीधा बेलपत्र नहीं चढ़ाया जाता है। तो बाबू देखिए सभी के पैर छू रहे हैं। अब ये डमरू बजाएंगे, भोले बाबा का आशीर्वाद लेंगे। तो ये देखिए, ये देखिए बा, बाबू डमरू बजा रहे हैं, भोले बाबा का आशीर्वाद ले रहे हैं। भोले बाबा आप सबकी मनोकामना पूरी करें।